नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन एग्रीकल्चर ई प्लेटफॉर्म पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले तो उन सभी विद्यार्थियों को बहुत बहुत बधाई जिनका दो गुना agriculture supervisor में चयन हुआ है। और मैं आपको एक डेटा बताना चाहता हूं कि हमारे इस प्लेटफॉर्म से मोर देन 200 यानी 200 से प्लस जो स्टूडेंट है उनका दो गुना की लिस्ट में सिलेक्शन हुआ है। और पिछली बार agriculture supervisor में 125 स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ था। उम्मीद है इस बार ये आंकड़ा 150 पार जाएगा और निश्चित ही जाने वाला है। एग्रीकल्चर विद्यार्थियों के लिए राज्य सरकार ने एक और बड़ी खुशखबरी दी है, क्योंकि जो एग्रीकल्चर है उसके जितने भी स्कूल है उनमें बहुत सारे जो टीचर है एग्रीकल्चर के उनकी अभी सीटें खाली है। तो जो अभी 1st Grade Teacher यानी जो स्कूल लेक्चरार है या मैं बोल दूं 1st grade जो लेक्चरार है उसकी वैकेंसी को वैसे तो राज्य सरकार ने हरी झंडी दे दी है, बस आरपीएससी के पास जाने के बाद जो प्रक्रिया है वो अभी बाकी है। तो आप लोगों को पता होगा कि लगभग 6000 पदों के लिए राजस्थान के अंदर 1st Grade Teacher यानी लेक्चरार की पोस्ट आने वाली है और उसमें कुछ सीटें हैं जो Agriculture Lecturer की भी रहने वाली है। Agriculture Lecturer के लिए एलिजिबिलिटी का पिछली वैकेंसी में काफी कंफ्यूजन भी था, स्टूडेंट ने कुछ प्रोटेस्ट भी किया था, लेकिन इस, लेकिन इस बार बिल्कुल स्थिति क्रिस्टल क्लियर है कि Agriculture Lecturer यानी 1st Grade Teacher के लिए वो ही स्टूडेंट एलिजिबल है जो एमएससी प्लस बीएड है। पिछली बार बहुत कम स्टूडेंट एमएससी बीएड थे, जिससे सिलेक्शन थोड़ा आसान था। हालांकि मेहनत थी लेकिन सिलेक्शन आसान था क्योंकि नंबर ऑफ कंपटीटर बहुत कम थे। लेकिन ये वैकेंसी बहुत लंबे समय बाद आई थी, इस वजह से माहौल नहीं था कि एग्रीकल्चर एमएससी वाले बीएड करें। लेकिन इस पिछली वैकेंसी के बाद अब बहुत सारे जो एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं उन्होंने एमएससी प्लस बीएड किया है, एमएससी प्लस बीएड किया है। तो इस बार कुछ कंपटीशन देखने लायक है, यानी इस बार कंपटीशन कुछ बनने लायक है वास्तव में। तो हमने क्या किया, जो हमारा प्लेटफॉर्म है ऑनलाइन एग्रीकल्चर, इसकी वेबसाइट भी है और आप इसकी जो एप्लीकेशन है वो गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इस पर Agriculture Lecturer का बैच हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो 1st Grade Teacher यानी लेक्चरार है एग्रीकल्चर सब्जेक्ट, सिर्फ और सिर्फ मैं यहाँ पे सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, फर्स्ट पेपर की बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पे। तो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट के लिए जो बैच हम आ, चलाने जा रहे हैं, नया बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं, वो 1 दिसंबर 2021 से स्टार्ट करने जा रहे हैं। Agriculture Lecturer के लिए जो बैच स्टार्ट होने जा रहा है वो 1 दिसंबर 2021 को स्टार्ट होने जा रहा है। जो मतलब विषय का जो पेपर है यानी जो मेन पेपर है, फर्स्ट पेपर की बात नहीं कर रहा हूं मैं, सिर्फ एग्रीकल्चर सब्जेक्ट के लिए 1st Grade Teacher का जो बैच स्टार्ट होने जा रहा है ऑनलाइन एग्रीकल्चर ई प्लेटफॉर्म पर या वेबसाइट पर, वो एक दिसंबर से स्टार्ट होने जा रहा है। अगर कोई ऑफलाइन कोचिंग करना चाहता है तो हमारा ऑफलाइन संस्थान श्री गंगानगर के अंदर है, जिसका नाम है जोबनेर कोचिंग श्री गंगानगर। तो आप वहां आकर ऑफलाइन भी बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन का जो सब्जेक्ट की फीस है वो टेन थाउजेंड रुपीज है। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये कहते हैं कि ऑनलाइन फीस बहुत कम होनी चाहिए, तो इसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज्यादा नहीं है और सिलेबस बहुत लेंथी है। और ये आप मान के चलिए चलिए कि पूरा सिलेबस कोई कोई ही करवा पाएगा, क्योंकि बहुत लेंथी सिलेबस है इसका। इसलिए ऑनलाइन इस कोर्स की फीस है टेन थाउजेंड और अगर कोई ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहता है तो उसकी फीस है पंद्रह हजार रुपए, सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर सब्जेक्ट, इसमें फर्स्ट पेपर शामिल नहीं है। तो इसी सूचना को आप तक पहुंचाने के लिए हमने ये सेशन चलाया था। तो जिन स्टूडेंट को फर्स्ट ग्रेड के लिए तैयारी करनी है तो वो आज ही इस प्लेटफॉर्म से जुड़ें और अपनी सफलता को सुनिश्चित करें। धन्यवाद।